Welcome to our channel Law Kaksha student. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंडियन EVIDENCE ACT में सेक्शन नंबर 14। INDIAN EVIDENCE ACT 1872 का सेक्शन नंबर 14 किस बारे में बात करता है? Fact showing existence of state of mind और स्टेट ऑफ बॉडी और स्टेट ऑफ bodily feeling, यानी कि ऐसे फैक्ट्स जो किसकी EXISTENCE को शो कर रहे हैं, STATE OF MIND की, स्टेट ऑफ बॉडी की और स्टेट ऑफ bodily feeling की, तो वो सारे फैक्ट्स क्या हो जाएंगे, रेलिवेंट हो जाएंगे under SECTION 14, clear, in INDIAN EVIDENCE ACT. तो अब एक बार सेक्शन को पढ़ लेते हैं। Fact showing the existence of any state of mind, यानी कि कोई भी फैक्ट क्या कर रहा है, शो कर रहा है स्टेट ऑफ माइंड की EXISTENCE को। क्लियर। एग्जाम्पल बात करते हैं, स्टेट ऑफ माइंड क्या होता है, such as intention, knowledge, good faith, negligence, rashness, ill will और goodwill towards any particular person, यानी कि एक ए है, क्लियर, और एक फैक्ट है, like suppose F, F one, F two, three facts है, clear, F, F one, F two. अब ये फैक्ट किसकी EXISTENCE को शो कर रहे हैं, स्टेट ऑफ माइंड की, क्लियर, किसकी स्टेट ऑफ माइंड की, ए की स्टेट ऑफ माइंड की, क्लियर, किसके अगेंस्ट में, अगेंस्ट बी, पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट में। तो ये सारे फैक्ट क्या हो जाएंगे हमारे, रेलिवेंट हो जाएंगे अंडर सेक्शन 14। जैसे अगर सिंपल सा एग्जांपल बता देता हूं मैं आपको कि ए ने क्या करा, ए ने बी को बहुत तेज धक्का दिया, क्लियर, और बी क्या हो गया, गिर गया, क्लियर, और उसके गिरने से मौत हो गई। बट देखा जाए तो एक ट्रक बहुत तेजी से आ रहा था बी की तरफ, क्लियर, बी की तरफ बहुत तेजी से आ रहा था। बी को बचाने के लिए ए ने क्या करा, बी को धक्का दिया और बी के गिरने से क्या हो गई, मौत हो गई। तो यहां पे जो उसका स्टेट ऑफ माइंड, यानी कि ये फैक्ट क्या बता रहे हैं, गुड फेथ, कि उसने गुड इंटेंशन में क्या करा था, धक्का दिया था बी को, क्लियर। तो यानी कि ऐसे फैक्ट्स, अब ये फैक्ट्स हम बहुत सारे इलस्ट्रेशन डिस्कस करेंगे, सेक्शन 14 में बहुत सारे इलस्ट्रेशन है, वन बाय वन डिस्कस करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा, क्लियर। अब थोड़ा सा आगे रीड आउट करते हैं, और showing the existence of state of body, bodily feeling are relevant, यानी कि ऐसे फैक्ट जो किसकी EXISTENCE को शो कर रहे हैं, स्टेट ऑफ बॉडी की, स्टेट ऑफ bodily feeling की, तो वो अंडर सेक्शन 14 क्या हो जाएंगे, रेलिवेंट हो जाएंगे। Come to the next slide, wait बच्चों, इलस्ट्रेशन से सब सही हो जाएगा, क्लियर। अब लगे हाथों हम एक्सप्लेनेशन 1 और एक्सप्लेनेशन 2 भी कर लेते हैं, देन इलस्ट्रेशंस करेंगे। एक्सप्लेनेशन 1 क्या कहता है, A fact relevant as showing the existence of relevant state of mind must show that the state of mind exists not generally but in reference to a particular matter in question. यानी कि एक्सप्लेनेशन 1 कहता है आपका जनरल थॉट, यानी कि आप जनरली क्या STATE OF MIND रखते हैं वो मान्य नहीं होगा, वो रेलिवेंट नहीं होगा हमारे अंडर SECTION 14। एक पर्टिकुलर इंस्टांस पे, एक पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट में, एक पर्टिकुलर सिचुएशन में आपका क्या STATE OF MIND था, ऐसे फैक्ट जो इन्हें शो कर रहे हैं आपके STATE OF MIND को, वही क्या होंगे अंडर SECTION 14 रेलिवेंट कहलाएँगे। ठीक है, अब बात करते हैं एक्सप्लेनेशन 2 क्या कहता है। But where upon the trial of a person accused of an offense, the previous commission by the accused of an offense is relevant. Within the meaning of this section, the previous conviction of such person shall also be a relevant factor. इसमें क्या बात करी गई है, प्रीवियस हमारी क्या है, कन्विक्शन कह लीजिए, प्रीवियस कमीशन अक्यूज का किसी भी ऑफेंस को लेके, वो क्या हो जाएगा, इसके अंदर रेलिवेंट हो जाएगा। एग्जाम्पल मैं हल्का सा आपको हिंट दे देता हूँ तो आपको समझ आ जाएगा। एक ए पर्सन है, क्लियर, उसने बी पे गोली चलाई। अब कुछ महीनों पहले उसने बी को मारने की कोशिश करी थी, उससे पहले भी, तो ये सारे प्रीवियस कन्विक्शन कह लीजिए, या उसके लिए ए को क्या हुई थी, जेल हुई थी, उसने इसे बहुत ज़्यादा पीटा था, क्लियर, या उससे पहले भी गोली चलाई थी, previous commission by the accused of an offence, तो ये सब क्या हो जाएँगे हमारे रेलिवेंट फैक्ट हो जाएँगे, क्लियर, अंडर SECTION 14। अब इलस्ट्रेशन करते हैं वन बाय वन, आपके सारे ही डाउट्स क्लियर हो जाएँगे। Please wait for the illustrations. Illustration number A. A is the accused of receiving stolen goods, knowing them to be stolen. It is proved that he was in the possession of a particular stolen article. अब देखिए ए पे एक्विजिशन किस चीज का लगा गया है कि ए ने क्या करें, रिसीव करें स्टोलन गुड्स। लेट्स सपोज एक ए ही पर्सन है, उस पर एक फोन पाया गया, क्लियर, ये कौन सा फोन है, आईफोन है, क्लियर। अब ये एक फोन पाया गया, पर्टिकुलर फोन, और उस पर एक्विजिशन लगा है कि ये चोरी का था और तुम्हें पता था ये फोन क्या है, चोरी का है, और तुमने अपने पोजीशन में रख रखा है फोन, क्लियर। तो ए ये भी कह सकता है कि मुझे पता ही नहीं था, ये तो मुझे किसने दिया, बी ने दिया है, और मुझे पता ही नहीं था कि ये फोन चोरी का है, क्लियर, और जो मुझे इसका बिल भी है वो फेक दे रखा है, like that. But come to the next slide, the fact that at the same time he was in the possession of many other stolen article is relevant. यानी कि उसी टाइम ए के पास उसके पोजीशन पे एक बैग मिला या उसके घर पे बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे क्या थे, फोन रखे हुए थे, क्लियर।
तो वो सारे फोन भी क्या थे, चोरी के थे। तो ये फैक्ट क्या हो जाएगा, under SECTION 14 of Indian Evidence Act 1872 relevant हो जाएगा। यानी कि एक पर्टिकुलर पर्सन के पास एक पर्टिकुलर स्टोलन गुड था, क्लियर, ये फोन ही मान लीजिए, क्लियर, एक पर्टिकुलर स्टोलन गुड था और एक्विजिशन क्या है इस पे, क्या एक्विजिशन है कि तुम्हें पता था ये जो पर्टिकुलर आइटम है, पर्टिकुलर गुड है, वो क्या है, चोरी का है। उस टाइम अदर फैक्ट क्या है कि आप पे और other many other stolen articles मिलते हैं आपके पोजीशन में, तो ये फैक्ट क्या है, रेलिवेंट है। Clear. Come to the illustration number B. A is the accused of fraudulently delivering to another person a counterfeit coin. ये काउंटरफिट कॉइन क्या होते हैं, यानी कि जाली note. With at the time when he delivered he knew to be counterfeit. अब लेट्स सपोज एक पर्सन है ए, उस पर एलिगेशन क्या है कि तुम जाली नोट चलाते हुए पकड़े गए हो, तुमने किसी भी पर्सन को लेट्स सपोज बी को क्या दिए हैं, जाली नोट दिए हैं, और तुम्हें पता था कि जो ये नोट है वो क्या है, फर्जी नोट है। क्लियर। अब इसमें क्या फैक्ट क्या रेलिवेंट हो सकता है, ये एक ये, ये भी तो कह सकता है कि मुझे तो सी ने दिए थे, मुझे क्या पता ये नोट जाली है। क्लियर। तो इस पे क्या फैक्ट रेलिवेंट हो जाएँगे under SECTION 14, the fact that at the time of its delivery A was possessed a number of other pieces of counterfeit coin is relevant. यानी कि ए के घर में गए और ए के घर में देखा एक बहुत बड़ा बैग है, क्लियर, और उसमें सारे के सारे क्या है, जाली नोट है। क्लियर। तो ये फैक्ट भी क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा। क्लियर, अंडर SECTION 14। अब ये जो पॉइंट मैं डिस्कस करूँगा यहाँ से यहाँ तक, ये किस बारे में बात कर रहा है, SECTION 14 के एक्सप्लेनेशन 2 के बारे में। रीड आउट करते हैं। The fact that A had been previously convicted of delivering to another person as genuine a counterfeit coin knowing it to be counterfeit is relevant. क्या कहा गया है, देखिए जो ए था वो क्या है, प्रीवियसली कन्विक्टेड है, यानी कि पहले जेल जा चुका है। किस, किस ऑफेंस में, कि उसने क्या करा है, डिलीवर करा है क्या, अनदर पर्सन को काउंटरफिट कॉइन, यानी कि जाली नोट, पहले भी जाली नोट उसने क्या करे हैं, डिलीवर करे हैं। इस ऑफेंस में क्या कर चुका है, प्रीवियसली कन्विक्ट हो चुका है। ये फैक्ट भी क्या होगा, रेलिवेंट होगा। Clear. Come to the illustration number C. A sues B for damages done by dog of B's which B knew to be ferocious. यानी कि ए ने क्या करा, केस करा, सूट करा, किस पे, बी पे, किस चीज का, डैमेजेस का, यानी कि डैमेजेस क्लेम करे किसने, ए ने, किससे, बी से। क्यों, बी का जो डॉगी था जो बी का डॉगी था उसने क्या करा, ए को काट दिया होगा। क्लियर? और जो ए के एलिगेशन थे बी के लिए कि तुम्हें पता था जो तुम्हारा डॉगी है वो क्या फिरोशियस नेचर का है। Clear? Come to the next slide. The fact that dog had previously bitten X, Y and Z and that they had made complaints to B are relevant. यानी कि जो बी का डॉगी था उसने पहले एक्स को भी काट रखा था, वाई को भी काट रखा था, जेड को भी काट रखा था, और ये तीनों ने क्या कर रखी थी भैया, बी से कंप्लेन कर रखी थी कि तुम्हारा डॉगी क्या है, फिरोशियस नेचर का है। अब तब भी नेग्लिजेंसी किसकी थी, बी की थी। बी उसे क्या करके नहीं रखता था, बैंड पहना के नहीं रखता था, या उसके जो माउथ है उसे कवर करके नहीं रखता था, जो कैप होती है उनसे कवर करके नहीं रखता था। तो बी की नेग्लिजेंसी थी, बी को पता था कि जो उनका डॉगी है वो क्या फिरोशियस नेचर का है, तब भी उसने ये करा। तो ये fact under section 14 in Indian evidence act 1872 क्या हो जाएगा बच्चों, रेलिवेंट हो जाएगा। क्लियर? अब नेक्स्ट इलस्ट्रेशन पे आते हैं। A is accused of defaming B by publishing an imputation intended to harm reputation of B. Clear? अब इसे एग्जांपल से समझो। ए ने क्या करा, डिफेम करा किसे, बी को। क्लियर? ए पे एलिगेशन क्या है कि तुमने क्या करा है, बी को डिफेम करा है, क्या करके, पब्लिश करके एन इम्पुटेशन इंटेंडेड कि बी की रेपुटेशन पे क्या हो, हार्म। तो कौन सा फैक्ट रेलिवेंट होगा अगर ये एलिगेशन है तो? The fact of previous publication, यानी कि पहले भी जो एक पर्सन था ए, वो क्या करता था, बी के बारे में गलत गलत चीजें छापता था, डिफेम करता था, यानी कि उसकी रेपुटेशन को हार्म हो। ये फैक्ट क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा। क्लियर? किस सेक्शन में? Under section 14। Clear? Come to the next illustration, illustration F. A is sued by B for fraudulently representing to B that C was solvent. अब ए ने क्या करा, ए पे केस करा गया किसके द्वारा, बी के द्वारा। केस किसने करा, बी ने करा है। क्या करा है कि ए ने किसे करा है, जो सी पर्सन है उसे क्या करा है, फ्रॉडलेंटली रिप्रेजेंट करा है कि वो क्या है, सॉल्वेंट है। अब ये क्या कहना चाहते हैं, देखिए एक ए पर्सन है, एक बी पर्सन है एंड एक सी पर्सन है। क्लियर? अब जो केस करने वाला है, सूट किसने करा है, बी ने करा है। किस पे करा है भैया, ए पे करा है। क्या एलिगेशन लगाई है कि तुमने जो एक व्यक्ति था सी, उसे क्या करा है, फ्रॉडलेंटली रिप्रेजेंट करा है। यानी कि बी ने पूछा मैं सी को कर्जा दे रहा हूँ, सी क्या है, सॉल्वेंट है, यानी कि वो पैसा चुका सकता है। तो ए ने कहा हाँ। क्लियर? तो यहाँ पे बी का एलिगेशन क्या था कि तुमने ए, तुमने क्या करा, फ्रॉडलेंटली क्या करा है, रिप्रेजेंट करा है सी को कि सी क्या है, सॉल्वेंट है, उस पर पैसे थे, बट सी क्या था, इंसॉल्वेंट था। क्लियर?
और मैंने इस ट्रस्ट पे क्या दिया, सी को पैसा दिया, और उस वजह से मुझे क्या करना पड़ा, लॉस सफर करना पड़ा। क्लियर? अब इसमें कौन सा फैक्ट रेलिवेंट होगा? The fact that at the time when A represented C, यानी कि जिस समय ए ने क्या करा था, सी को रिप्रेजेंट करा था टू बी सॉल्वेंट की, कि सी क्या है, सॉल्वेंट है। C was suppose to be solvent by his neighbours and by person dealing with him, यानी कि उस टाइम जो उसके नेबर्स थे, सी के नेबर्स थे, लाइक ए था, डी था, ई था, इन सबको ये लगता था कि सी क्या है, सॉल्वेंट है। क्लियर? और जिनसे सॉल्वेंट डील कर रहा था, यानी कि जो सी है वो डील कर रहा था, उन्हें भी यही लगता था कि क्या है, जो सी क्या है, सॉल्वेंट है। क्लियर? ये फैक्ट क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा, क्योंकि जो एक, एक व्यक्ति है ए, उसने जो रिप्रेजेंटेशन दी थी सी की, वो किस फेथ में दी थी, गुड फेथ में दी थी। इसे एक और एग्जांपल समझाता हूँ। लेट्स सपोज एक, एक पर्सन था ए, उसने क्या करा था, सी को रिप्रेजेंट करा था। अब जो सी व्यक्ति था वो जिनसे डील करता था, बिजनेसमैन था, जिनसे डील करता था उनके पैसे पेमेंट सही टाइम पे कर देता था। किसमें जाता था, ऑडी में जाता था। अब ए ने क्या कहा, हाँ बी ने पूछा कि यार सी मुझसे 1 करोड़ मांग रहा है, मैं दूँ ना दूँ, तो तू मुझे बता कि सी सॉल्वेंट है। तो ए ने क्या कहा कि हाँ यार ऑडी में जाता है, जिनसे डील करता है, मेरे से भी एक बार डील करी थी और परफेक्टली क्या कर देता है, पेमेंट कर देता है, जो भी वो पैसा लेता है, क्लियर, जो भी डेट लेता है उसको विद इन टाइम पे कर देता है। अब ये जो सी था वो क्या था उस टाइम, इंसॉल्वेंट था। अब हम सबको नेबर्स को ये पता था कि क्या है, सॉल्वेंट है, इस पर बहुत अच्छा पैसा है, क्योंकि ऑडी से जा रहा है, ऑडी से आ रहा है, हमें क्या पता ये ऑडी किसकी थी, डी की थी, सी क्या था, ड्राइवर था, हमें ये चीज़ पता ही नहीं थी। तो यहाँ पे ये फैक्ट क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा। क्लियर? इस केस में जब बी क्या कर रहा है, मिस रिप्रेजेंटेशन के लिए सूट कर रहा है, यानी कि फ्रॉडुलेंटली रिप्रेजेंटेशन के लिए सूट कर रहा है। Come to the next I illustration. A is charged with shooting B with intention to kill him. In order to show A intention, the fact A having previously shoot at B may be proved. अब ए पे एलिगेशन क्या लगे, भाई तुमने गोली मारी किस पे, बी पे, उसे जान से मारने के लिए। क्लियर? अब यहाँ पे कौन सा फैक्टर रेलिवेंट हो जाएगा एक ही इंटेंशन को शो करने के लिए, कि वो पहले भी जो ए एक व्यक्ति था ए, उसने बी पे गोली चलाई थी, ये फैक्ट क्या हो जाएगा, अंडर SECTION 14 रेलिवेंट हो जाएगा। Come to the J. A is charged with sending threatening letters to B. Threatening letters previously sent by A to B may be proved as showing the intention of the letters. यानी कि एक ए, ए व्यक्ति है, उस पर एलिगेशन लगे, तुमने बी को क्या लगे, थ्रेटनिंग लेटर्स सेंड करें। क्लियर? ये फैक्ट कि ए पहले भी बी को क्या करता था, थ्रेटनिंग लेटर सेंड करता था, ये फैक्ट क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा under SECTION 14। Come to the illustration number K. The question is whether A has been guilty of cruelty toward his wife B. Expression of their feelings towards each other shortly before or after alleged cruelty are relevant fact. अब ए पे जो एक ए पर्सन है उस पे एलिगेशन लगे किसके, क्रुएल्टी के। क्लियर? जो ए और बी के क्या है एक्सप्रेशन है, उनकी फीलिंग्स के एक्सप्रेशन है किस टाइम पे, क्रुएल्टी से कुछ समय पहले और क्रुएल्टी के कुछ टाइम बाद, वो क्या है सारे रेलिवेंट facts है। Come to the illustration number L. The question is whether A's death was caused by poison. Statement made by A during his illness as to his symptoms are relevant fact. यानी कि जो एक ए व्यक्ति है उसे इस पॉइजन से उसकी डेथ हुई है या नहीं हुई, इसमें कौन से फैक्ट क्या होंगे, रेलिवेंट होंगे। क्लियर? अब बात ये आती है, ये जो पॉइजन है वो ए ने लिया है, उस वजह से ए की डेथ हुई है या नहीं हुई है, ये कैसे पता चलेगा? जो ए स्टेटमेंट देगा, मतलब देखिए मैं समझाता हूं। जब ए ने क्या करा, इनटेक करा वो पॉइजन, उसने कहा मेरे सर में दर्द हो रहा है, या उसके मुंह से झाग निकलने लगी, या उसे चक्कर आने लगे, या उसके स्टमक में बहुत पेन होने लगा, तो यानी कि जो भी स्टेटमेंट दी गई होगी किसके, ए ने दी होगी, किस टाइम पे, ड्यूरिंग हिज इलनेस, यानी कि जिस टाइम उसने वो जहर की बोतल पी, या वो किसी कोल्ड ड्रिंक में, किसी भी हमारे वाटर में, कोल्ड ड्रिंक में या किसी भी चीज़ में मिला हुआ था, उसे लेने के बाद, इनटेक करने के बाद जो भी सिम्टम्स बताए किसके द्वारा, ए के द्वारा, जो भी सिम्टम्स बताए गए, स्टेटमेंट दी गई ए के द्वारा कि मुझे चक्कर आ रहे हैं, मुझे का-, मेरी आंखों के आगे काला पड़ रहा है, तो जो भी सिम्टम्स दिए गए वो सारी स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, रेलिवेंट हो जाएगी under section 14। Clear? Come to the next illustration number M. The question is what was the state of A's health at the time when an assurance on his life was affected? यानी कि ए ने क्या करवा रखा था, अपना इंश्योरेंस करवा रखा था। तो जो भी जिस टाइम इंश्योरेंस करवा रखा था, जो भी हेल्थ थी ए की, वो क्वेश्चन में है, तो उसमें क्या स्टेटमेंट रेलिवेंट होगी? Statement made by A as to the state of his health at or near the time in question are relevant fact. यानी कि ए ने क्या करा, एक इंश्योरेंस करवाया, तो जिस दिन इंश्योरेंस करवाया था उसके टाइम के या उससे एक दो दिन पहले जो ए ने बताया था अपनी हेल्थ के बारे में, वो फैक्ट्स क्या होंगे, वो स्टेटमेंट क्या हो जाएंगी, रेलिवेंट हो जाएंगी। Clear? Come to the illustration number N. A sues B for negligence in providing him with a carriage for hire not reasonably fit for use, where A was injured. The fact that B's intention was drawn on other occasions to the defect of that particular carriage is relevant. The fact B was habitually negligent about the carriage which he led to hire is relevant. Irrelevant, sorry, irrelevant. अब देखिए ये चीज़ क्या गई है, इसे मैं समझाता हूँ। एक पर्सन था ए, उसने क्या करी, बी से क्या ली, गाड़ी ली, ठीक है, ट्रैवलिंग पर्पस के लिए उसे कहीं जाना था, उसने गाड़ी ली। अब वो गाड़ी क्या थी, खराब थी।
और उसकी, उस कार की वजह से ए को क्या हो गई, इंजरी हो गई। क्लियर? तो ए ने क्या करा, बी पे केस करा, किस चीज़ का, नेग्लिजेंस का, कि आपने कार को सही तरीके से प्रिपेयर नहीं करा था, मैंने आपसे कहा था और इसकी वजह से मुझे इंजरी हो गई, उसके मुझे डैमेजेस दो। क्लियर? अब क्या फैक्ट रेलिवेंट होगा? Fact that B's attention was drawn on other occasions to the defect of that particular carriage is relevant. यानी कि उससे पहले बी से एक व्यक्ति है सी, वो भी लेके गया था वही कार, और उसने भी इसी प्रॉब्लम के बारे में बी को बताया था। क्लियर? बट बी ने वो प्रॉब्लम तब भी उस पर्टिकुलर कैरेज में वो जो प्रॉब्लम थी उसे सही नहीं करवाया, तो ये फैक्ट क्या हो जाएगा, रेलिवेंट हो जाएगा। बट जो बी है वो एक्चुअली क्या रहता है, नेग्लिजेंट रहता है, कोई भी कारों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता, ये फैक्ट हमारा रेलिवेंट नहीं होगा। उस पर्टिकुलर कार पे पर्टिकुलर अदर ओकेजन्स पे किसी और व्यक्ति ले गया था उस कार को, उसने भी ये कंप्लेंट करी थी कि इस पर्टिकुलर आपकी इस कार में ये पर्टिकुलर चीज़ खराब है, इसे सही करवा लीजिए, इससे इंजरी हो सकती है। क्लियर? बट बी ने नहीं करवाई, तो ये फैक्ट रेलिवेंट है। बट बी सारे टाइम क्या रहता है, नेग्लिजेंट रहता है, उसे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता अपने इस बिजनेस से, उसकी कार खराब होती रहती है, उससे फर्क नहीं पड़ता। ये फैक्ट क्या होगा, इरेलीवेंट होगा, ये रेलिवेंट नहीं होगा under SECTION 14। Clear? Come to the illustration number O. A is tried for the murder B by intentionally shooting him dead. The fact that A on the other occasion shoot at B is relevant as showing the intention to shoot B. अगर हम बात करते हैं ए ने क्या करा, मर्डर करा बी का, ये ए पे क्या एलिगेशन। अब ए की इंटेंशन प्रूव करनी है तो क्या फैक्ट रेलिवेंट होगा कि इससे पहले भी ए ने क्या करा था, बी पे गोली चलाई थी। क्लियर? ये इंटेंशन को शो करने के लिए सफिशिएंट है कि ए की इंटेंशन क्या थी, मर्डर करने की, किसे, बी को। Clear? Come to the next slide. The fact that A was in habit of shooting at people with intent to murder them is irrelevant. यानी कि ए को क्या आदत है गोली चलाने की लोगों पे, किस इंटेंशन से, जो उन्हें जान से मारने की। ये फैक्ट हमारा अंडर SECTION 14 रेलिवेंट नहीं होगा। क्या रेलिवेंट होगा, come to the back slide, कि उसने पहले भी क्या करा है, अदर ओकेजन्स पे क्या करा है, बी पे गोली चलाई थी। क्लियर? तो ये इंटेंशन को प्रूव करने के लिए कि उसकी इंटेंशन क्या थी, बी को मारने की, ये अंडर SECTION 14 रेलिवेंट हो जाएगा। होपफुली आप सभी को SECTION नंबर 14 सारे इलस्ट्रेशन, एक्सप्लेनेशन 1, एक्सप्लेनेशन 2 सभी अच्छे से समझ आया हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है, मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, मेरी मेहनत अच्छी लगती है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को प्यार दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट करिए। मैं, मेरी टीम बहुत ज़्यादा मेहनत करती है इस चैनल के लिए, आपको एक अच्छा कंटेंट एक अच्छे तरीके से, एक विद एग्जाम्पल्स, विद इलस्ट्रेशन, जिस भी तरीके से हम कोशिश करते हैं आपको समझाने की, होपफुली आप सभी को समझ आता हो। हम और एफर्ट्स डालेंगे, प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। Thank you so much, have a nice day.